मंदिर में पूजा करने के मामले में बॉलीवुड एक्ट्रेस Sara Ali Khan अब विवादों में घिर चुकी है। आपको बता दें कि हाल ही में आ, Sara Ali Khan जो कि एक अभिनेत्री है जानी मानी और सैफ अली खान की बेटी भी है, वह अपनी मां अमृता सिंह के साथ वाराणसी में थी और उन्होंने काशी विश्वनाथ मंदिर में शिवलिंग का स्पर्श कर मंदिर में दर्शन किए और पूजा अर्चना की और इस मामले में अब विवाद खड़ा हो चुका है। मां अमृता सिंह के साथ फिल्म की शूटिंग के सिलसिले में इन दिनों वाराणसी में है अभिनेत्री Sara Ali Khan. काशी विकास समिति व विद्वत परिषद ने मंदिर में दर्शन और पूजन पर सवाल उठाया है कि कहा गैर सनातनी को शिवलिंग के स्पर्श का प्रावधान ही नहीं है। आपको बता दें, काशी में ही विश्वनाथ मंदिर में दर्शन पूजन कर बॉलीवुड अभिनेता सैफ अली खान की बेटी व अभिनेत्री Sara Ali Khan विवादों में घिर गई है। Sara Ali Khan इन दिनों अपनी मां अमृता सिंह के साथ वाराणसी में फिल्म की शूटिंग कर रही है। सारा ने दो दिन पहले गंगा आरती में वह शामिल हुई थी और काशी विश्वनाथ मंदिर में षोडशोपचार पूजा अर्चना की और शिवलिंग को स्पर्श किया। इस पर संतों व विद्वानों ने आपत्ति दर्ज कराई है। काशी विकास समिति के महासचिव चंद्रशेखर कपूर ने सवाल उठाते हुए कहा कि अनार्य होकर उन्होंने कैसे मंदिर में प्रवेश किया और षोडशोपचार विधि से पूजन किया, ये पूरी तरह से गलत कार्य हुआ है। समिति ने जल्द ही इस पर विद्वानों को अपनी राय रखने को कहा है। मंदिर में लकड़ी का अर्धा लगा होता है, कोई भी आम दर्शनार्थी बाहर से ही दर्शन करता है। Sara Ali Khan आखिर मंदिर के अंदर कैसे पहुंची और पूजन कैसे किया? इस विवाद को लेकर काशी विद्वान परिषद के मंत्री रामनारायण द्विवेदी ने आपत्ति जताते हुए कहा है कि बाबा श्री काशी विश्वनाथ मंदिर में किसी के भी प्रवेश पर रोक नहीं है, लेकिन गैर सनातन धर्म के लोगों को स्पर्श दर्शन का प्रावधान नहीं है। रामनारायण द्विवेदी की माने तो कोई भी व्यक्ति बाबा श्री काशी विश्वनाथ मंदिर में जाकर दर्शन पूजन कर सकता है, लेकिन उन्हें किसी भी परिस्थिति में सनातन धर्म की परंपरा को तोड़ने का अधिकार नहीं है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि वह इस पूरे प्रकरण को काशी विद्वत परिषद के होने वाले मीटिंग में भी उठाया जाएगा कि लोग, कौन लोग इस पूरे प्रकरण में दोषी है। यदि आगे भी Sara Ali Khan दर्शन करना चाहती है और वह सनातन धर्म को मानती है तो वह इस धर्म को अपना सकती है, इसके बाद ही वह स्पर्श दर्शन कर सकती है।